हलो दोस्तों आप देखेंगे अपन LCM and SCF देखेंगे किसलिए देख रहे हैं जी 36 सायक सिक्षावर्टी 2023 के लिए देख रहे हैं संख्या 32 के एक खुल कितने अपरवर्टक होंगे अपरवर्टक को क्या बोलते हैं इंग्पीस में याद रखेगा घ्र है ठीक है तो कितने अपरवर्टक को सकते हैं जी 32 की एक तो 32, एक हम 32 हो सकता है, 16 दुनी 32 हो सकता है, ठीक है, 8 चौंग 32 हो सकता है, 8 भी हो सकता है, 16 भी हो सकता है, और 32 हो जाएगा, इतने अपरवर्तक हो सकते हैं, गिन लिजे, 1, 2, 3, 4, 6, 6 अपरवर्तक होंगे, तो आफसर नमबर C करेक्ट है फिर, ठीक है, फिर अगला कोश देखिए, संख्याओं में 18, 63 एवं 36 में से प्रतियक को विभाजित करने वाला सबसे बड़ा गुड़न खंड कौन सा है? तो कौन सा है जी? तो देखिए, 18 है, 63 है और 36 है, ठीक है? तो इसमें देख लिजे आप ये कौन सी डिवाइड होगा? अगर देखेंगे तो ये कैसे लिख सकते हैं? 9, 2 जा लिख सकते हैं, ये 9, 7 जा लिख सकते हैं, ये 9, 4 जा लिख सकते हैं, इसमें 9 है, इसमें 9 है, इसमें 9 है, तो इसमें सब को क्या बोल रहा है? सबसे बड़ा गुड़न खंड, तो ये 9 ही तो होगा ना, सब 9 से जा रहा है तो option number C correct है फिर ठीक है दोस्तों फिर अगला question देखिए 48, 60 तथ 84 का महत्तम समापर तक ज्याद कीजिए तो महत्तम समापर तक ज्याद करना है तो कैसे करेंगे जी तो देखिए 48, 60 और 84 अब महत्तम समापर तक ज्याद करना है तो आप ऐसा number ले ले लें तो इस सब ही से divide हो जाए एक तो असान तरीका इस तरीका से कर सकते हैं तो देखिएंगे तो सब 12 में हो जाएंगे एक 6 में भी होगा, 12 में भी होगा, 4 में भी होगा तो अपन 12 ले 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 लेते हैं तो 12 चौक 48 ठीक है 12,5,60 और 12,5,60, 12,1,7,84 तो अब ये क्या हो गया? सिंगल नंबर हो गया ये तो किसी जाएगा नहीं तो अपना सबसे बड़ा महत्थम समापर तक क्या हो जाएगा? 12 तो अपना option भी correct है फिर अगला question देखिए तीन आयता कार खेतों का छेत रफल क्रमसा, 200 वर्ग मीटर, 2,5 सब वर्ग मीटर तथा कितना है? 300 वर्ग मीटर है तीनों खेत में बराबर 6 रफल भी क्यारी बनाई गई है यदि प्रत्य क्यारी की चौड़ाई 5 मीटर हो तो इनकी अधिक से अधिक लंबाई क्या हो गी? तो ऐसे कोस्यन को कैसे करेंगे जी? तो इसका एक महत्तम समापर तक निकाल लेते हैं तो 200, 200 और 300 तो सब में 00 है, सब के 00 कार दो तो ये 5 से जाएगा 5, 4, 20 आए 5, 5, 6, 25 और ये क्या हो जाएगा? 5, 6 तो इसमें सब महत्तम समापर तक निकालेंगे तो केवल क्या निकलेगा? जी महत्तम समापर तक 5 आजाएगा अब यहाँ 0 काटे थे यहाँ 0 लेना पड़ेगा लेना पड़ेगा न? ठीक है अब लंबाई क्या होती है? तो देखिए 6 रफल बटा चोड़ाई होती है तो 6 रफल कितना दिया हुआ है? अबने को 50 दिया है और इसकी लंबाई कितनी दिया है? 5 मीटर की हो जाए बोल रही है न? चोड़ाई यह देखिए चोड़ाई 5 मीटर की हो जाए 5 से डिवाइड कर जी 5 एकम 5 तो एक इतना 10 हो जाएगा तो आपसान नमबर B 10 मीटर ठीक का दोस्तों? फिर आगे देखिए पहली बड़ी से बड़ी संख्या क्या है? जिसमें 184 169 वा 134 में भाग देने पर 6 9 बचे तो 6 9 बचे बोल रहे हैं न? तो 184 169 और 134 सब को 9 से मैनस कर दीजिए तो ये तो 150 हो जाएगा ये कितना हो जाएगा? 9 से मैनस होने एक बाद 125 हो जाएगा और इसमें 9 से मैनस करेंग तो 175 अब तीनों का LCM ले लीजिए तो देखेंगे तीनों का अगर 175 है 150 है और 125 है तो ये पचीसों से जा रहे है क्या? अगर डारेक देखेंगे तो 25 कितना हो जाएगा? 25 छक्का डेर सो 25 सत्ते हो जाएगा ये चक्का हो जाएगा ये पंजा हो जाएगा अब ये तो आगे जब बढ़ेगा ने तो आपसन क्या हो जाएगा? C हो जाएगा हमारा फिर अगला कोस्यन देख लीजिए वह बड़ी से बड़ी संख्या क्या है? जिसमें 2934 23254 को भाग देने पर 11 अवा 15 सेशफल हो ते तो सेम कोस्यन है दोस्तों ते ये आपके लिए होमवर्क रहेगा फिर आगे देखते हैं आपन संख्याओं 18, 21, 24, 37 का लगुत्तम समापर तक क्या होगा? तो इसको निकालना पड़ेगा क्या? लगुत्तम समापर तक बोला है तो LCM निकालना पड़ेगा तो 18, 21, 24 और 27 तो देखेंगे तो इसमें क्या होगा? 2 से चले जाएगा ये ना हो जाएगा, ये नहीं जाएगा तो 21 रहेगा, ये 12 हो जाएगा ये 27 रहेगा फिर ये 2 से चले जाएगा तो 9 हो जाएगा, 21 हो जाएगा ये 6 हो जाएगा, ये 27 रहेगा फिर 2 से देखेंगे 9 हो रहेगा, 21 रहेगा ये 3 रहेगा, ये 27 रहेगा फिर देखेंगे तो 3 तिया 9 3 सत्ते, 3 एकम और 3 निया फिर तीन से देखेंगे तो क्या जाएगा जी तीन एकम तीन एक सत्य हो जाएगा एक हो जाएगा एक हो जाएगा अब यहाँ से क्या होगा एक तीन जाएगा तो यहाँ वन आएगा और यहाँ से एक साथ जाएगा तो यहाँ वन आएगा तो दो एकम दो दो ने चार दो चार पर 56 मुल्टिप्लाई 27 तो ये दोनों को जब मुल्टिप्लाई करेंगे तो कितना आएगा जी 15 12 ठीक है साथ चपका 42 ये तो दो आपका मेज कर रहा है तो यहां भे देखे कोई 2 है नहीं तो आपसन नंबर D पर लगा सकते हैं फिर अगला कोशन देखिए वह छोटी से छोटी संक्या जिसमें 8 9 12 15 से भाग देने पर सर्वत्र एक सेज बचे वह क्या है तो 8 9 12 और 15 का दी लगुत्तम समापर तक ले लेंगे तो क्या हो जाएगा यह 4 हो जाएगा यह 9 हो जाएगा यह 6 हो जाएगा यह 15 हो जाएगा फिर देखेंगे तो यह 2 हो जाएगा यह 3 हो जाएगा फिर दो से देखेंगे तो कितना होगा जी नव पंचे पैंटालीस आठ पंचे चालीस की जीरो हाथ लई चार आठ चंग बत्तिस अचार छाथ तीस तीन सो सार्थ आपसन नंबर सी काया बी कारेक्टा है फिर फिर अगला कोश्यन देखिए वह लगुत वह लम लगुत्तम संख्या क्या है जीसमें 12, 18, 36, 35 से भाग देने पर क्रमसा 8, 14, 12, 32 और 41 सेज बचे एक होमवर्ग रहेगा ठीक है दोस्तूं फिर अगला कोश्यन देखिए दो संख्याओं का लगुत्तम समापर तक 19, 20 और महत्तम समापर तक 16 है लगुत्तम यदी 19, 20 है और महत्तम क्या है 16 है तो इसमें एक संख्या दिया है अपने को 20 इंडू 16 अब इसको इस तरफ ले आई है तो 19, 20 तू 16 भाई 128 अब जल्डिस इसको करके बताइए कितना आएगा कितना आएगा ते आजाएगा 240 तो आफसर नमबर भी करेक्ट हो जाएगा हमारा फिर अगला कोश्यन देखते हैं दोस्तूं तो देखिए 1 बटा 2, 3 बटा 4, 5 बटा 6, 7 बटा 8, 9 बटा 10 का महत्तम समापर तक ज्याद कीजिए तो महत्तम समापर तक ज्याद करना है तो देखिए महत्तम समापर तक तो उपर का क्या हो जाएगा महत्तम समापर तक हो जाएगा और नीचे का क्या हो जाएगा लगुत्तम समापर तक तो उपर का महत्तम समापर तक ले लीजिए एक, तीन, पाँच, साथ और नौ का महत्तम समापर्तक और नीचे का लगुत्तम समापर्तक दो, चार, छे, आठ, दस का लगुत्तम समापर्तक तो इसका महत्तम निकालेंगे तो एक आएगा इसका लगुत्तम निकालेंगे तो 120 आएगा तेक बटा 120 कहां दिया है तो option number B पे दिया है ठीक है दोस्तों A वाला question करिएगा इसका मैं आपको correct answer बता देता हूँ A एक same question है एक आप लोग के लिए home work रहेगा ठीक है दोस्तों अगर आप channel पे नए हैं तो channel को subscribe कर सकते हैं और video को like कर सकते हैं दोस्तों जिससे हम आपके लिए नए नए लेकर आपाएं